Hello everyone, welcome to Prince Awasthi photography. और आज का ट्यूटोरियल color grading के बारे में है कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स लोगों को होती हैं color grade करने के लिए, चाहे वो कमर्शियल शूटर हो या ख़ुद के लिए फ़ोटोग्राफी करते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम color grade को लेकर के बहुत सारी दिक्कतें हो जाती हैं कि कौन सा प्रीसेट इस्तेमाल करें या प्रीसेट कैसे कहाँ से लाएँ, या लाइट रूम पे बहुत ज़्यादा प्रीसेट्स मिल जाते हैं, photoshop पे एक्शंस हो जाते हैं। तो इनके चक्कर में बहुत लोग फंसे रहते हैं कि color grade करें तो किस तरीके से करें। लेकिन मैं आज आपको वन मिनट ट्रिक या एक मिनट के अंदर अगर आप किसी भी इमेज को एक अमेजिंग लुक दे सकते हैं वो photoshop में आपको आ, मिल जाएगा। ना ही कोई प्रीसेट है, ना ही कोई आ, बहुत ज़्यादा ब्रशिंग करनी है या बार को इधर उधर करना, ट्रिक है बस जो आपको देखनी है और समझनी है कि किस तरीके से करते हैं। दूसरा जो आज मैं ट्रिक बताऊंगा ये photoshop जो यूज़र हैं वो चाहे सेवन पॉइंट जो बहुत ओल्ड वर्जन आता था सेवन पॉइंट ज़ीरो एंड जो आज का latest version C C two thousand eighteen या नाइनटीन है, आप वो आ, जो ट्रिक बताऊंगा वो सभी पर अप्लाई होती है। किसी भी सॉफ्टवेयर पे आप काम करेंगे, photoshop के कोई भी वर्जन हो, आप इजीली उसे कर सकते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि वीडियो पूरा ज़रूर देखें और मैं यहाँ पर एक सिंपल सी ट्रिक आपको बताऊँगा, तो बने रहें मेरे साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, like करें, Comment करें और मेरी पुरानी भी वीडियोस देखें। तो बिना किसी देरी के मैं शुरू करूँगा। यहाँ पर देखेंगे इमेज, जब मैंने दो इमेजेस ओपन करके रखी हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। तो ये दो इमेजेस हैं जिन पर हम काम करेंगे और जानेंगे किस तरीके से एडिट करते हैं। ये इमेजेस मैंने एक वेबसाइट से डाउनलोड करी है, मैं वेबसाइट आपको दिखा दे रहा हूँ। मैंने इमेजेस पिक्सल से डाउनलोड करी है, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इवन मैं इस इमेजेस का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। देखेंगे आपके पास यहाँ पे इमेज एक ओपन है। तो सबसे पहले क्या करना है हमें, यहाँ पर देखेंगे लेयर्स हैं, चैनल्स एंड पाथ, तीन चीज़ें मिली। यहाँ पर लेयर में आपको दिख रहा होगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम मोड चेंज करेंगे। बेसिकली हम लोग एडिट करते हैं तो आपने देखा होगा जो मोड्स होते हैं यहाँ पर आर जी बी कलर्स, जो एडोब का अपना आर जी बी कलर्स हैं वो है, दूसरा सी एम वाई के, तीसरा लैब कलर होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इमेज को लैब कलर्स में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। कन्वर्ट कर दिया आपने लैब कलर में, ये इमेज कन्वर्ट हो गई। यहाँ पर लेयर्स एंड पाथ है। चलिए मैं दोबारा से इसे बताऊंगा, कंट्रोल जेड कर रहा हूँ मैं, सॉरी मैं मोड पे आके इसे आर जी बी कर देता हूँ। थोड़ा सा डिफाइन कर दूँ कि ये मैंने क्यों किया है। अगर आप पाथ पे आए, सॉरी चैनल पे आए, लेयर की जगह चैनल पे आएंगे तो यहाँ पर R G B, R G B के तीनों वेरिएंट यहाँ पर दिए हुए हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू, ये तीन वेरिएंट दिए हुए हैं। अगर हम इसे चेंज करते हैं मोड में आके इसे मैं चेंज कर दूँ लैब कलर में, तो ये चेंज हो जाएगा lab, lightness A and B. यहाँ पर तीन आ, जो लेयर्स थी वो आर जी बी चेंज हो गए, लैब कलर में डिफाइन हो गई। लैब कलर में लाइटनेस और ए और बी उनके कुछ मानक हैं जिनके आधार पर ये तीन लेयर्स डिवाइड हो गई। अब आपको सिंपली करना क्या है, हमने बी वाली लेयर जो है, अगर इंडिविजुअली अगर आप देखें तो हर एक लेयर अलग से दिखती है। लैब कलर आप देखें तो कुछ आपको पूरी टोटल जो कलर एक्चुअल है वो दिखती है। लाइटनेस पे ब्लैक एंड वाइट हो जाती है, ए पर थोड़ी सी फजीनेस हो जाती है, इमेज ग्रे स्केल ज़्यादा लग रहा है, और बी पर और भी ज़्यादा। तो हमें करना क्या है कि बी वाली जो लेयर है हम इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए प्रेस करें और आपकी इमेज देखेंगे ओवरऑल सेलेक्ट हो जाती है। और दूसरा एडिट पे आके इसे आपको कॉपी करना है, यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज आप कमांड भी यूज़ करते हैं control C and control V. तो हमने क्या किया, कंट्रोल सी कर लिया है, हम इसे कॉपी कर लेंगे और जो ए वाली लेयर यहाँ पर जो दिख रही है आपको वहाँ पर आके इसे हम पेस्ट कर देंगे। हमने पेस्ट कर दिया। अब अगर मैं तीनों लेयर्स को ऑन करूँ, सिंपली आप चैनल से हम बाहर आ जाएंगे और लेयर पे आ गए, कंट्रोल डी करेंगे इसे डी सेलेक्ट करने के लिए। तो अभी देखिए क्या इमेज थी और क्या बन चुकी है। ठीक है, सिंगल क्लिक पर आपको ये रिजल्ट मिल रहा है। अगर मैं बिफोर एंड आफ्टर दिखाना चाहूँ आपको आ, तो एक दूसरा माध्यम होगा, मैं दोबारा से ये इमेज आपको यहीं पर है, मैं डेस्कटॉप पे ओपन करके दिखा रहा हूँ। अगर आप इमेज देखना चाहें तो इसे मैं फिर से photoshop पे ओपन कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर वो इमेज आ जाती है before and after. Before and after आप अगर देखें तो आ, कितने सटल से चेंजेस हैं, बिल्कुल ही इमेज बदल चुकी है आपका सिंगल क्लिक के द्वारा। तो ये आउटपुट आपको मिलता है लैब कलर चेंज करके। अब अगर हम बात करें कि हम हम पुरानी लेयर पे आ जाते हैं अपनी, और इसे यहाँ से आने के बाद अब क्या करना है, अगर एडजस्टमेंट पे आए तो यहाँ पर देखेंगे कई सारे ऑप्शंस आपके ऑफ हो चुके हैं, यानी कि आप अब इसमें अप्लाई नहीं कर सकते वाइब्रेंस या ह्यू सैचुरेशन या कलर वगैरह आप चेंज नहीं कर सकते। लेकिन हम दोबारा मोड पर आए, इसे आर जी बी में कन्वर्ट कर दें तो पुराना जो आपका photoshop लैब कलर से कन्वर्ट होकर आर जी बी कलर्स में आ गए। अब अगर हम किसी भी मोड में जाना चाहें तो सारे के सारे ऑप्शंस आपके सामने ओपन है। चलिए यहाँ पर कुछ चेंजेस और करते हैं कि आप इस इमेज को और कितना बेहतर कर सकते हैं। तो मैंने ओपन किया यहाँ से selective color, selective color पे आ जाते हैं। मान लीजिए रेड है यहाँ पर, रेड हम इंक्रीज या डिक्रीज जिस तरीके से करना चाह रहे हैं, जो भी कलर यहाँ पर हम देना चाह रहे हैं, जितने भी चेंजेस करना चाहें, या सिनेमेटिक या डल, लाइटनेस, जिस तरीके के आप कलर्स अपना अप्लाई करना चाहते हैं, जितना आप सेलेक्टिव कलरिंग के साथ छेड़छाड़ करेंगे उतने अमेजिंग रिजल्ट्स आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, ये हो गया एक तरीका, एक इमेज पर हमने इस तरीके से काम किया। चलिए दूसरी इमेज पे आते हैं। हमारे पास एक इमेज और है, सेम चीज़ें हम इस पर भी यहाँ पर फॉलो करेंगे, लेकिन थोड़ा यहाँ पर चेंजेस करेंगे हम। तो सबसे पहले क्या करेंगे, मोड्स पे आएंगे, इसे हम चेंज कर देंगे लैब कलर में। तो लैब कलर में चेंज कर दिया। अब आ जाते हैं हम यहाँ पर चैनल्स में। चैनल्स में आएंगे, इस बार पहली बार हमने बी कॉपी करा था तो हमें ये वाला लुक मिला इमेज में। अगर सोचिए अगर यार ए वाला कॉपी करके बी वाले पे अप्लाई करें तो क्या होगा। मैं ए यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल ए कंट्रोल सी और बी पे आके कंट्रोल we paste कर दिया, जॉब डन। आपके सामने ब्लू एंड ऑरेंज का जो कलर यहाँ पर मिले हैं, और देख रहे होंगे कितनी बेहतरीन से कलर आपको जो सिनेमैटिक टोन्स एंड कलर्स जिनकी हम बात करते हैं, प्रीसेट्स अप्लाई करते हैं या एक्शंस अप्लाई करते हैं, तो विद इन अ सेकेंड आप ये चीज़ें कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा कोई ट्रिकी भी नहीं। फिर से हम क्या करेंगे, इस इमेज को चेंज कर देंगे दोबारा से मोड्स पे आके R G B, R G B में चेंज करेंगे। दोबारा से आपके पास सारे पैनल्स ओपन है, selective color, और इस बार हम चूज कर चूज़ कर रहे हैं यहाँ पर रेड जैसे सेलेक्ट होते हैं, यहाँ पर सियान अगर आप कम ज़्यादा करना चाहें तो आप बढ़ा सकते हैं। अगर हम सियान कलर ही यहाँ पर सेलेक्ट करें और उसकी रेडियस चेंज करेंगे तो आपके पास जो बैकग्राउंड है वो आप डिफरेंट टोनिंग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जितना बेहतरी से आप काम करना चाहें, ब्लू, डार्क ब्लू, जिस तरीके से भी आप काम करना चाहें बहुत ईजिली आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जितने भी आप चेंजेस करना चाहें आप इजीली यहाँ पर अप्लाई करके उन कलर्स को चेंज कर सकते हैं। तो ये मेरे अकॉर्डिंग एक photoshop की बहुत ही अल्टीमेट ट्रिक है जिसे आप color grade कर सकते हैं और आपको ना ही आ, जैसे कि दो इमेजेस मैं यहाँ पर ख़ास बात बता दूँ, आपने यहाँ पर दो इमेजेस देखी थी। पहली इमेज जो आपने देखी हुई थी आ, ये वाली, यहाँ पर देखेंगे blue and green, sorry yellow and green के कलर्स आपको ज़्यादा मिल रहे थे। मैंने इसे बिल्कुल तब्दील कर दिया, चेंज कर दिया, रेड टोन में कर दिया, या रेड कहेंगे इसे हम, डार्क मरून कलर की जो भी टोनिंग है दिख रही है आपको। यहाँ पर देखेंगे तो बीजी पहले बिल्कुल ग्रीन था। तो ये ट्रिक्स अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो कोशिश करें कि इमेजेस जो ले रहे हैं, नेचर की इमेजेस, जैसे हम प्री वेडिंग शूट करते हैं तो नेचर में रहती हैं, पीछे ग्रीनरी है और ग्रीन लुक जो है अमेजिंग तरीके से चेंज कर रहे हैं, तो वो क्लाइंट के पास इम्पैक्ट बहुत अच्छा जाता है। तो जैसे कि ह्यूमन आइज जो होती है हमेशा नेचर को करेक्ट देखती हैं, जैसा दिखता है हमारी आंखें ग्रीन को ग्रीन ही देखती हैं। लेकिन जब हम फोटोशूट कर रहे होते हैं वहाँ पर हमने ग्रीन कैप्चर किया है, क्लाइंट को पता है हाँ ग्रीन कलर का बैकग्राउंड था, ये था। लेकिन जब आप प्रोसेस करके उसको डिफरेंट कलर जोन में लेके जाते हैं, डिफरेंट टोनिंग में लेके जाते हैं, तो क्लाइंट को मज़ा आता है, हाँ यार ये कुछ अलग है। इससे आपका काम भी निखरता है और आप इमेजेस अच्छे से एडिट करते हैं और उनका रिजल्ट बहुत अच्छे से आता है। तो उम्मीद करूँगा ये ट्यूटोरियल आपके लिए बहुत यूज़फुल रहा होगा। अगर यूज़फुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशंस मिलती रहे। दूसरा कहना चाहूँगा, आप मेरी पुरानी वीडियोस भी देखें जो अदर वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, बहुत कुछ आपको वहाँ से भी मिल जाएगा। रीटचिंग से रिलेटेड या आई आई रीटचिंग या जो भी आप photoshop में ढूंढ रहे होंगे, करीबन वन फोर्टी प्लस वीडियोज़ हैं, तो आप वहाँ पर जाके सर्च मार के देख सकते हैं और प्लेलिस्ट में जाके। तो इसी के साथ मैं बाय बोलूँगा और नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।